सभुपुदेशक अध्याय चार सभुपुदेशक अध्याय चार तब मैंने फिरकर वह सब अंधेर देखा जो संसार में होता है और क्या देखा कि अंधेर सहने वालों के आसु बहर रहे है और उनको कोई शांती देने वाला नहीं और अंधेर करने वालों के तो शक्ती है परंतु उनको भी कोई शांती देने इसलिए मैंने मरे हुऊं को जो मर चुके है उन जिवितों से जो अब तक जिवित है अधीक सराहा, बरन उन दोनों से अधीक सुभागी वहा है जो अब तक पैदा हुआ ही नहीं, क्योंकि उसने ये बुरे काम नहीं देखे जो संसार में होते हैं. तब मैंने सब परिश्रम के काम और सब सफल कामों को देखा कि इसके कारण लोग अपने पडोसी से जलते हैं, यह भी व्यर्थ और मन का कूढ़न है, मुर्ख चाती पर हात रखे रहता और अपना मास खाता है, चैन के साथ एक मुठी उन दो मुठीयों से अच्छी है, जिनके साथ परिश्रम और मन का कूढ़न है, तब मैंने फिरकर धर्ती पर यह भी व्यर्थ बात देखी, कोई अकेला रहता और उसका कोई नहीं है, न उसके बेटा है, न भाई है, तो भी उसके परिश्रम का अंतर नहीं होता, और न उसकी आखे धन से संतुष्ट होती है, वह कहत है कि मैं किसके लिए परिश्रम करता और अपने जीवन को सुखरहीत रखता हूँ, यह भी व्यर्थ और निरा दुख भरा काम है, एक से दो अच्छे है, क्योंकि उनके परिश्रम का अच्छा फल मिलता है, क्योंकि यदि उनमें से एक गिरे, तो दूसरा उसको उठाएगा परंतु हाय उस पर जो अकेला होकर गिरे और उसका कोई उठाने वाला नव हो, फिर यदि दो जन एक संग सोए तो वे गर्म रहेंगे, परंतु कोई अकेला क्योंकर गर्म हो सकता है, और कोई अकेले पर प्रबल होतो हो, परंतु दो उसका सामना कर सकेंगे, और जो डोरी तीन तागे से बटी हो वह जल्दी तही तूटती है। बुद्धिमान लड़का दरिद्र होने पर भी ऐसे बुढ़े और मुर्ख राजा से जो फिर उपदेश गिरुहन न करे कही उत्तम है। क्योंकि वह तो उसके राज्य में धनहीन उत्पन्न हुआ और वह बंदी मैंने सब जीवतों को जो धर्ती पर चलते फिरते हैं देखा कि वे उस दूसरे लड़के के संग हो लिये हैं जो उनका स्थान लेने के लिए खड़ा हुआ। अनगिनत थे वे सब लोग जिन पर वह प्रधान हुआ। तो भी भविश्य में होने वाले लोग उसके कारण आन का कुढ़न है।